जब भी आप एक्वेरियम में मछलियों को देखते हैं तो आपने देखा होगा कि वो हमेशा तैरती रहती हैं। कभी आपने सोचा है कि ये मछलियाँ तैरती हुई थकती क्यों नहीं हैं और थकने के बाद सोती नहीं हैं? इसका जवाब है, मछलियाँ थकती भी हैं और सोती भी हैं। ऐसे में जानते हैं कि आखिर मछलियाँ कैसे सोती हैं और सोते समय क्या आँख भी बंद करती हैं। आइए जानते हैं मछलियों के सोने से जुड़ी हर एक बात। पहले बता दें कि जैसे आपको आराम की ज़रूरत होती है, वैसे ही मछलियों को भी आराम की ज़रूरत होती है। इसलिए मछलियाँ भी रेस्ट करती हैं और सोती भी हैं। लेकिन मछलियाँ इंसानों की तरह नहीं होती कि एक बार रात में सोए और सुबह आठ बजे तक सोती रहे। मछलियाँ पूरे दिन में कभी भी सोकर अपनी थकान की भरपाई कर लेती हैं, कभी दिन में तो कभी रात में। मछलियाँ पूरे दिन में कई बार थोड़ी थोड़ी देर के लिए सोती हैं, लेकिन सोते वक्त उनका दिमाग एक्टिव रहता है। ऐसा नहीं मछलियाँ अन्य जानवरों की तरह गहरी नींद में सोएँ। कहाँ सोती हैं मछलियाँ? मछलियाँ अक्सर पानी के अंदर ही सोती हैं। आपने देखा होगा कि एक्वेरियम में रखी मछली भी कई बार कुछ देर के लिए तैरना बंद कर देती है। इस वक्त वो आराम ही करती है। वैसे कई मछलियाँ नदी, तालाब आदि के किनारे पर रेस्ट करती हैं। ऐसे ही एक्वेरियम में भी मछलियाँ एक कोने में कई बार एक जगह स्थिर दिखाई देती हैं और उस वक्त वो सो रही होती हैं। सोने के टाइम की बात करें तो यह मछलियाँ कुछ अलग भी होती हैं और रात में ज़्यादातर मछलियाँ आराम करना पसंद करती हैं। क्या आँखें भी बंद करती हैं मछलियाँ? अधिकतर मछलियाँ के पलकें नहीं होती और उनकी आँखें हमेशा खुली ही दिखाई देती हैं। हर मछली के सोने का तरीका अलग होता है। कई मछलियाँ गहराई में जाकर या किसी पत्थर की आड़ में सोती है। वैसे कहा जाता है कि अपने अंडों की रक्षा आदि के वक्त वो कई दिनों तक सोती भी नहीं है, फिर तैरती रहती हैं। इसलिए सोने की क्रिया हर मछली की अलग अलग होती है। ऐसे वीडियोस के लिए वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।